नमस्कार दोस्तों मैं जग्दिश प्राइमोंज पॉपर्टिज में आप सभी का एक पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं लाओ आपके लिए खास इंफॉर्मेटिव वीडियो ये वीडियो रहेगा नेरल सीटी के बारे में दोस्तों आप जैसे सभी जानते हैं सेंटर लाइन में बतलापूर की बाद सबसे अपोर्डबल हाउजिंग का कोई जगह है वो है नेरल बुंबई के नेजडिक सबसे अच्छे कम कीमत में अच्छे प्राइजिंग में यहाँ पे अभी काफी सारे घुरो का ओप्षिन काफी सारे फ्लैट्स का ओप्षिन आपको नेरल में मिलने वाला है सयद्री और मातेरन माउंटन के गोदी में बसा हुआ नेरल काफी खूबसरत आपको हर एक मुसम में दिखाए देता है आप देख रहें नेरल के अबादी कितने तीजी से बढ़ रही है आप जहाँ पे देखो कि वाँ पे आपको बिल्लिंग बनता हुआ नजर आयागा और साथ में नेरल को काफी अच्छा एंवर्मेंट भी मिला है यहाँ पे आपको कई सारे जगह पे ग्रीन जोन है और कई सारे जगह पे आपको उपन स्पेस मिलने वाला है काफे अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट नेरल में बन रहे है जिसमें मैं आने वाले हर एक वीडियो में आपको एक एक प्रोजेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ जैसे की आप देख रहे हैं अभी एरियल व्यू यहाँ पे स्वागत विलेज करके एक बड़ा सा प्रोजेक्ट अभी बन रहा है उसके बाजू में लक्ष्मी आईकॉन और टूडियो हॉइफाई और माइसकाई दो मॉनिंग और रक्ष्मी और्चिड जैसे कई सारे नामचीन बड़े प्रोजेक्ट इस नेरल के एरिया में बन रहे है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा व्यू नेरल का आपको बरसत के टाइम मॉंसोन सिजन में आपको मिलने वाला है नेरल आप देख सकते हैं एरियल व्यू से काफ़ी तेजी से बड़ा हो रहा है अभी नेरल है जो नगरपालिक का फर्म हो रहा है और नगरपालिक में मिलने वारे सारे फैसिलिटी आपको नेरल में अभी मिलने वाली है आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े प्रोजेक्ट नेरल में तेजी से बन रहे हैं और लोग भी काफी चीजी से नेरल में अपना घर पहला घर लेनी का प्रैस कर रहे हैं वैसे तो नेरल अपि दो इस्तों में बटा हुआ है ओल्ड नेरल और न्यू नेरल नेरल इस्ट का जो जगह है वो न्यू डेवलोप्मेंट के लिए जाना जाता है यहाँ पे बड़े-बड़े रस्ते प्लैन किया गए है और actual में concrete के रस्ते और streetlight यहाँ पे बन चुके हैं आप यहाँ का experience ले सकते हैं हमारी कोशिश है कि आपको नेरल में अच्छे से कम से कम प्राइज में अच्छा से अच्छा आपका सपनों का घर दिलाने में हम सोयक दे आपको आज जो प्रोजेक्ट दिखा रहा हूँ उसका नाम है स्वागत विलेज और रेज्वेस्टेशन से आप इस प्रोजेक्ट तक इसे रास्ते से जो मैंने दिखा है इस रास्ते से आप आ सकते हैं यह जो प्रोजेक्ट है यह टाउंशिप प्रोजेक्ट है लगबख 9 बुल्डिंग का टाउंशिप है जिसमें आपको सभी एमेर्टिज मिलने वाले हैं और में रोल पे यहाँ पे स्वापिंग कॉंपलेक्स भी बन चुका है प्रोजेक्ट के अंदर आपको सारे बिल्डिंग्स में स्टील पार्किंग और अच्छा सा ओपन स्पेस मिलने वाला है। इस प्रोजेक्ट में आपको गनेश जी का एक खुब सुरत मंदिर भी बनाया गया है। पर यहां पर अच्छा सा गार्डन मेंटेन किया गया है। साथ में आपको स्विमिंग पूल, जीम, क्लब होल्सुर्ण दोस्तों यह है स्वागत विलेज का पहला इंट्रीगेट। अभी इस प्रोजेक्ट में तीन विल्डिंग रेडी होके उसका पॉजेशन दिया गया है। और आगे का तीन विल्डिंग का काम जोर से शुरू है। इसी विडियो में आपको वो कॉम्बी में दिखा दूँगा तो आप विडियो में हन तक बने रही है। चलो देखते हैं इस प्रोजेक्ट का डेवलेप्मेंट। आज की इस विडियो में दोस्तों मैं आपको एक शांदर टूबेज के फ्लाट दिखाने वाला हूँ। चलो जगते हैं सिधा फ़र्निश्ट टूबेज के फ्लाट। काफी खूबसरत इंट्री इस फ्लाट में बनाए गई है। आप देख सकते हैं एक्च्विल आर्सो पांच के इरिया में बना हुआ टूबेज के फ्लाट। देखिए दोस्तों कितना शांदार इंटेरियर इस फ्लाट को बनाया गया है। आप देख सकते हैं लिविंग रूम और लिविंग रूम को अटेच टेरेस। दोस्तों मैं जो अभी दिखा रहा हूँ एक फ्लाट है फर्निश फ्लाट है। आप भी इसी तरह से यहाँ पे प्रॉपर्टी लेके अपने फ्लाट को फर्निश कर सकते हैं। उसके लिए अलग-अलग पैकेज हमारे पास अवेलेबल है। आप देख सकते हैं कीचन के सामन में जो फ्रेम मनाया है कितना खूब सुरत दिख रहा है काफी अच्छा इंटेरियर इस घर में आपको जगह जगह पे देखने को मिलने वाला है। कीचन देखिए दोस्तों कितना बड़ा कीचन है और सारे एकुप्मेंट यहाँ पे सही जगह पे लगाय हुए है। दोस्त तो इसी प्रकार के फरनिश फ्लैट हम इस प्रोजेक्ट में आपको प्रोवाइड भी कर सकते हैं। किचन के बाद हम लोग देखेंगे इस घर के छोटे बेडरूम को बच्चों के बेडरूम को इसी प्रकार से आप भी यहाँ पे प्रॉपर्टी लेके आपकी घर को इसी के साथ इस प्रोजेक्ट में आपको स्टूडा अपरमेंट भी मिलने वाले हैं। तो साड़े तेरा लाग से 27 लाग के बजट में आपका कोई भी बजट हो तो यहाँ पे आप फ्रॉपर्टी ले सकते हैं। दोस्तों यह जो फ्लैट आप देख रहे हैं इसका बिल्ट 600 का कर्पेट हैं। दोस्तों कैसा लगा आपको टूबेच के फ्लैट काफे अच्छे एरिया में इसको बनाया गया है और इसका जो मटरेल हैं काफे अच्छा यूज़ किया है। ऐसे ही इस प्रोजेक्ट में आपको स्टूडिया परमेंट वनर के और वन बेच के की भी कि हमस्ते जय हैं।